Hello friends, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ schezwan chutney की रेसिपी। इसे momos वगैरह के साथ काफ़ी पसंद किया जाता है, ये बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पर इसको बनाने से पहले अगर आपको मेरी बनाई हुई रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे लाल मिर्च। ये लाल तीखी लाल मिर्च है, अगर आप चाहें तो थोड़ी कम तीखी वाली लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। और जो इनके अंदर के बीज होंगे उन्हें हमें निकालना है। जितने हो सके उतने बीज आप निकाल लीजिए, अगर थोड़े रह भी जाते हैं तो कोई बात नहीं। फिर पानी जब मैंने बॉईल होने के लिए रखा था वो बॉईल हो गया है। अब हम इसमें लाल मिर्च को डाल देंगे, अच्छे से डिप कर देंगे ताकि ये अच्छे से गल जाए। अब इन्हें पंद्रह से बीस मिनट तक इसी तरीके से पकाएंगे। आप देख सकते हैं अब लाल मिर्च अच्छे से गल चुकी हैं, तो हमें फ्लेम को ऑफ कर देना है और इन्हें निकाल लेंगे। इन्हें निकाल कर हम डालेंगे ठंडे पानी में। इस तरीके से सारी लाल मिर्च को निकाल के ठंडे पानी में डाल देंगे। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जो ये मिर्च है उन्हें अच्छे से पकाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी ठंडी हो चुकी हैं तो हम इन्हें डालेंगे मिक्सी जार में और इसको पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है, बस दरदरा सा पीस लीजिए। फिर लेंगे एक पैन, उसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल, काफ़ी सारा लहसुन डालेंगे बारीक कटा हुआ। लहसुन को थोड़ा सा भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा भून लेंगे ताकि जो लहसुन का कच्चापन होता है वो ना आए। और अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई अदरक। जितना हमने लहसुन लिया है उतनी ही हमने ली है अदरक। इसे मिक्स करेंगे लहसुन के साथ। उसके बाद जो हमने लाल मिर्च पीसी है वो डालेंगे और इसी बाउल में लेंगे थोड़ा सा पानी, वो भी इसमें डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को हम रखेंगे मीडियम पे और अब इसे ढक कर करीबन चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे, जिससे जो ऑयल है वो ऊपर आ जाए। आप देख सकते हैं chutney का जो ऑयल है वो ऊपर आ गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे नमक। chutney है तो थोड़ा सा नमक ज़्यादा पड़ेगा। नमक डालने के बाद फिर हम डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच अजीनोमोटो। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और एक चौथाई चम्मच चीनी, करीबन पाँच चम्मच विनेगर।
और दो चम्मच सोया सॉस। इसे मिक्स करना है। फ्लेम को हाई रखेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल मार्केट जैसी schezwan chutney बन गई है हमारी। इसे कई लोग चाइनीज़ chutney भी कहते हैं। तो फ्लेम को ऑफ कर दीजिए, इसे ठंडा होने दीजिए। बाद बाद में इसको स्टोर भी कर कर सकते हैं, किसी कंटेनर में भर के रख दीजिए।